हाला की ताड़ना और न्याय के बहुत सेवचन कहे हैं तुम लोगों से परमेश्वर ने लागू नहीं किये गए हैं वे तुम लोगों पर हां काम के तौर पर लागू नहीं किये गए हैं तुम लोगों पर परमेश्वर आया है अपना काम करने और वचन बोलने हाला की कठोर हो सकते हैं उसके वचन तुम्हारी ब्रस्ट ताके विद्रोह के नयाए की खातिर बोले जाते हैं ये वचन एक्जा करके इनसान को नुकसान पहुचाना नहीं है परमेश्वर का मकसद बलकी शैतान के प्रभुत से इनसान को पचाना है उसका मकसद परिराम हासल करना है परमेश्वर के कठोर वचनों का मकसद इसी कार ये शैली से खुद को जान सकता है इनसान अपने विद्रोही स्वभाव से पीछा छुडा सकता है इनसान हाला की कठोर हो सकते हैं परमेश्वर के वचन इनसान के उद्धार के लिए बोले जाते हैं ये वचन क्योंकि वो के वल वचन बोल रहा है इनसान की देह को सजा नहीं दे रहा है इनसान को रोशनी में जीने में मदद करते हैं ये वचन रोशनी का अस्तित्व है ये बेशकींती हैं पताते हैं ये वचन इनसान के लिए ये फाइदे मंद हैं तम जाते हैं ये वचन परमेश्वर उद्धार हैं ज्यान कराते हैं ये वचन वचनों के काम के बड़े मायने हैं सत्य को जानकर अमल में ला सकता है इनसान अपने स्वभाव में बदलाव ला सकता है इनसान खुद को और परमेश्वर के काम को जान सकता है इनसान इस तरह बोलकर काम करने के जरिये ही परमेश्वर और इनसान के बीच बढ़ाया जा सकता है रिष्टों को और केवल वचन ही समझा सकते है सत्य को यह बहतरी तरीका है जीतने का इनसान को बचन भोलने के अलावा कोई तरीका नहीं है जिसके जरिये इनसान जान सके सारे सत्य और परमेश्वर के सारे काम को अनजाने सत्य और राज जागर करने इनसान को सत्य माद और जीवान हासिल कराने अपने काम के अंदिम चरन में बोलता है परमेश्वर और इस तरह पूरी होती है इच्छा परमेश्वर की हाला की कठोर हो सकते हैं परमेश्वर के वचन इनसान के उपधार के लिए बोले जाते हैं ये वचन क्योंकि वो केवल वजन वो रहा है इनसान की देह को सदा नहीं दे रहा है इनसान को रोशनी में जीने में मदद करते हैं ये वजन रोशनी का अर्स्तित है ये बेश कीमती है बताती है ये वजन इनसान के लिए ये फाइदे मंद है समझाते है ये वजन परमेश्वर उद्धार है ग्यान कराते है ये वजन लुपर बदों करते हैं झाल झाल